So all right hey guys आप सबका welcome है मेरे इस चैनल में और आज मैं आपको बताऊंगा कि जो मैंने नई एडिट करी है तो ये कैसे आप कर सकते हैं, टोनी मेफर्ड के कलर कैसे अचीव कर सकते हैं picsart के अंदर। और आपको कोई कलर ग्रेडिंग सीखने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस फ़ोटो को बनाने के लिए, क्योंकि ये बहुत ईजी है और आपको प्रॉब्लम आनी ही नहीं है। ये इतना ईजी tutorial है, जस्ट लाइटनिंग का वर्क है इसमें ज़्यादा जो मैं बताऊँगा आपको। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram पे, मेरे तेईस पॉइंट एक के फॉलोवर्स हैं, सब आपकी बदौलत है यार। Thank you guys, आपने इतना सारा प्यार दिया मेरे को और सपोर्ट करा इस चीज़ के लिए। और जल्दी से जल्दी आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे भी ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपको इसकी PNG चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप पे होगी और मीडिया फायर लिंक की है डिस्क्रिप्शन में। और जिन बंदों को डाउनलोड नहीं करना आता है इसकी, तो मैं आपको बता देता हूँ आप कैसे डाउनलोड करोगे। आपको प्ले स्टोर में जाना है, टेलीग्राम सर्च करना है आपने, यहाँ पे टेलीग्राम लिखना है आपने। जैसे ही आएगा तो ये ज्वाइन होएगा आपका, ये ऐप है, इसको डाउनलोड करनी है और ओपन करना है। इसमें आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा इसके अंदर। और जैसे ही आप अकाउंट बना लोगे, यहाँ सबसे पहले आपको ये दिख रहा होगा ये वाली बार, इसमें सर्च टैब पे क्लिक करना है और यहाँ आपको लिखना है Saarvendra, ठीक है। जैसे ही आप लिखोगे ये आपको सबसे पहले आ जाएगा और इस पर क्लिक करके आपको ज्वाइन होना है। और यहाँ पाँच हज़ार से भी ज़्यादा लोग पहले से ज्वाइंड है इस ग्रुप में, तो आप देख सकते हैं कितने लोग डाउनलोड करते हैं डेली ये PNGs खूब सारी। सो ये सारा कुछ डाउनलोड करना और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई आपसे मैं पैसा नहीं लूँगा इस चीज़ के लिए। और हर चीज़ यहाँ अपडेट होती है, कोई भी ये नहीं है कि मैं लेट करता हूँ चीज़ों को, थोड़ा एक दो घंटा लेट हो जाता है लेकिन चलता है यार, <laughs> इतना तो इंडिया है। और जितने भी बंदे ने मुझे टैग कर रखा है हैशटैग Saarvendra के अंदर, तो यार मैं उन सबको भी ज़रूर आज लाइक करूँगा इस वीडियो में, क्योंकि मैंने कहा था कि मैं हर वीडियो में लाइक करूँगा जो जो बंदे मुझे टैग करते हैं हैशटैग Saarvendra में, तो जो भी टॉप टेन पोस्ट होती है वो मैं ज़रूर लाइक करता हूँ। और जो भी मुझे पसंद आती है तो मैं उसे ज़रूर बताऊँगा कि क्या-क्या करना होता है। सो यहाँ आप देख सकते हैं टॉप टेन पोस्ट जो भी मेरे को टैग करता है, सो उनको तो लाइक्स तो मिलते हैं। और नेक्स्ट जो सबसे बेटर पोस्ट होती है उसको मैं ज़रूर बताता हूँ। सो ये वाली पोस्ट मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है, एस टी एडिट्स ब्रो, आपने बहुत अच्छा एडिट कर रखा है। जस्ट फेस पे थोड़ा अच्छे से वर्क करें और लाइक थोड़ा लेजिट ग्रो ग्लो करना सीखें फेस पे, क्योंकि फेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यहाँ पे थोड़ा निखर के नहीं आ रहा है, जस्ट फेस फेस ही फेस की वैल्यू ज़्यादा होती है। सो इस पर ज़रूर वर्क करें आप। और फिर मैं अपनी प्रोफाइल की तरफ आ जाता हूँ जल्दी से, और यहाँ से हम जंप करते हैं डायरेक्ट picsart के अंदर। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता मैं।
और यहाँ पे ये picsart ओपन हो रहा है। तब तक यार आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, अगर आपने नहीं करा तो यार जल्दी से करो, क्या कर रहे हो आप सब। सो यहाँ सबसे पहले मैं बैकग्राउंड दिखाता हूँ। ये है बैकग्राउंड जो आपको डाउनलोड करना है और मैं अपने फ़ोन को कर देता हूँ वर्टिकल मोड के अंदर। सो यार यहाँ से थोड़ा रोटेशन ऑन कर देता हूँ इसकी, और रोटेशन ऑन हो गई है यहाँ पे। अब देख सकते हैं ये बैकग्राउंड बहुत ही अच्छा है क्रिएट ये मैंने निकाल रखा है, थोड़ा बहुत क्रिएशन कर रखा है, थोड़ी बहुत माइनर चेंजेस है, लेकिन ये परमानेंट बैकग्राउंड है, कोई इसमें मैं डिटेल में नहीं कर रहा। अगर आपको फ़ोटोशॉप वर्जन चाहिए तो यार नीचे ज़रूर कमेंट करो। अगर फ़ोटोशॉप के बंदों के कमेंट्स 20 या 25 से भी ज़्यादा आते हैं कि 25 बंदे भी लिखते हैं यार फ़ोटोशॉप का tutorial चाहिए, तो मैं इसका पूरा फ़ोटोशॉप का भी tutorial बनाऊंगा। नहीं तो यार ये picsart के लिए, क्योंकि पिछले से पिछली वीडियो में किसी ने सपोर्ट नहीं दिखाया था फ़ोटोशॉप में, सो इसलिए मैं फ़ोटोशॉप में ज़्यादा tutorial नहीं बनाता। हाँ, यहाँ ओपन हो गया ये, थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी उसमें। और यहाँ ऐड फ़ोटो में आना है और सबसे पहले मॉडल ऐड करना है। नहीं, मॉडल ऐड नहीं होगा, मॉडल से पहले आपको लाइट ऐड करनी है। ऐड फ़ोटो पे जाना है अपने, ठीक है, लाइट ऐड करनी है यहाँ से ये वाली, और जितनी बड़ी आपको लाइट चाहिए जैसे यहाँ तक चाहिए। और फिर उसके बाद इफ़ेक्ट्स ब्लेंड में जाना है और स्क्रीन पे कर देना है। और यहाँ पे रखूँगा मैं लाइट को, थोड़ा सा सेंटर्ड लाइट रखूँगा मैं यहाँ पे ऐसे। सो ये लाइट यहाँ पे आ जाएगी। सो यहाँ पे मैं सबसे पहले ऐड फ़ोटो में जाता हूँ और अपने आप को ऐड कर लेता हूँ। और यहाँ से जस्ट कोई मुझे ज़्यादा इफ़ेक्टिव वर्क नहीं करना, इतना परफेक्ट, ठीक है। मैं वो पत्थर की शेडोज़ को यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ से बस मुझे एडजस्ट में जाना है और ब्राइटनेस अप एंड डाउन करनी है। ब्राइटनेस थोड़ी हाई रखूँगा क्योंकि मेरे को अपना चेहरा परफेक्ट दिखाना है। तो आप देख सकते हैं परफेक्ट यहाँ से दिख रहा है। और यहाँ पे डन टिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कितना ईज़िली वो बैकग्राउंड के साथ ब्लेंड हो गया है। और अब जो मेन होता है, जो जिसके बिना ये फ़ोटो आपकी ओरिजिनल नहीं दिखेगी, वो है ये लाइट। ये लाइट बहुत ही काम किया है और लाइक बिना इसके आप फ़ोटो अच्छे से क्रिएट कर ही नहीं सकते। लाइक तिलस्मी बाम्बू है ये फ़ोटो का। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको ब्लेंड में जाना पड़ेगा और स्क्रीन में मोड को करना है ब्लेंड। तो आप देख सकते हैं यहाँ कितना फ़र्क पड़ गया अगर मैं नॉर्मल में रखता हूँ और स्क्रीन में। अब ये लाइट पूरी अच्छे से ब्लेंड हो गई है। अगर मैं हटा बढ़ा के दिखाऊँ आपको तो कुछ ऐसा दिखेगा। तो लाइट का एक, एक इम्पोर्टेंस देख सकते हैं, एक कि कितना इम्पोर्टेंस पड़ जाता है एक लाइट का फ़ोटो के अंदर।
सो लाइट आप घटा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। सो बस इतना ही करना है। उसके बाद इसे डायरेक्ट मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। सेव करने के बाद डायरेक्ट हम जंप करेंगे इसे lightroom के अंदर। lightroom के अंदर जाता हूँ मैं एल आर और यहाँ से ऐड कर लेता हूँ ये फ़ोटो जो अभी हमने सेव कर रखी है, ऐड करता हूँ मैं यहाँ पे। सक्सेसफुली इंपोर्ट हो गई है और यहाँ मैं ओपन कर देता हूँ इसे और इसे भी टर्न कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपने सेलेक्टिव लेना है और यहाँ से कलर सेलेक्ट करना है, ग्रेडियंट पे आना है आपने तो, और ग्रेडियंट यहाँ से ये करना है, ठीक है, क्योंकि ये ग्रेडियंट अगर आप नहीं करोगे तो ये परफेक्टली नहीं हो पाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ से आपको एक्सपोजर थोड़ा सा देखना है और अच्छे से डाउन करना है और शेडोज़ जो है ना थोड़ी सी हाई करनी है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप टेम्परेचर में आएगा, अगर आपको ब्लू चाहिए तो आप ब्लू कर सकते हैं, नहीं करना तो वहाँ देख सकते हैं आप नीचे, लेकिन स्टोन्स को थोड़ा सा मुझे ब्लू करना था तो मैंने ब्लू कर दिया था यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही ये सब हो जाए फिर आपने डन टिक कर देना है। अब उसके बाद आना है अपने मेन कलर ग्रेडिंग के ऊपर, जो जो हर चीज़ का मतलब यहाँ बेस रहेगा, और इसके बिना तो यार ये फ़ोटो बिल्कुल ही अधूरी हो जाएगी अगर नहीं करोगे तो आप, ठीक है। तो मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ जो मेन जो फ़र्क पड़ रहा है यहाँ पे इमेज पे वो कैसे कैसे पड़ रहा है। तो जो आपने रेडनेस होती है, अगर आपकी फ़ोटो में रेडनेस ज़्यादा दिख रही है तो उस रेडनेस को आपने पूरा हटाना, जैसे मेरे फेस पे दिख रहा था, और रेडनेस की जो भी डार्कनेस मतलब डार्क होता है तो उसे डार्क की तरफ लेके जाना है। फिर ऑरेंज जो होता है, ऑरेंज थोड़ा सा क्रैंक अप करना है क्योंकि उससे स्किन टोन अच्छी आएगी, और कभी भी ना डार्क मत करना, अपने फेस को थोड़ा लाइट लाइट ले जाना, तो यहाँ से आप लाइटनेस इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आपको ब्लू चाहिए ह्यू स्काई में, लाइक जैसे थोड़ा आप देख सकते हैं वो स्काई में आ रहा है, तो आप स्काई में ऐड भी कर सकते हो, नहीं करना तो यार उतना आपके ऊपर है। लाइक ऐसे स्काई भी चाहिए होते हैं लोगों को, लेकिन मुझे ये स्काई इतना पसंद नहीं आता है इसलिए मैं यूज़ नहीं करता हूँ, और ये स्लाइडर इसमें बेकार रहेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपने विनिएटिंग डालनी है। विनिएटिंग के बिना तो यार ये फ़ोटो बिल्कुल भद्दी लगेगी, तो विनिएटिंग डालते हैं जल्दी से। विनिएटिंग से क्या होता है कि एक सेंटर्ड इफेक्ट आ जाता है, ये देख सकते हैं आप विनिएटिंग से कितना दिख गया मुझे। और डीहेज करके आप फेस पे ग्लो कर सकते हो। ये ट्रिक यार आपको कोई जल्दी बताएगा नहीं कि जितना आप डीहेज करते हो माइनस में उतना आपका फेस अच्छा ग्लो होता है। तो यहाँ मैं माइनस सिक्स या फाइव तक रखता हूँ अपना डीहेज, जिससे फेस थोड़ा ग्लो हो जाता है। और यहाँ से क्लैरिटी भी इंक्रीज़ करनी है आपने, क्योंकि बिना क्लैरिटी के तो यार ये फ़ोटो दिखेगी ही नहीं कहीं पे भी अच्छे से। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये कितना परफेक्ट हो गई है अब इमेज, जस्ट अब थोड़ी थोड़ी चीज़ें रह गई हैं, शार्पनिंग करनी है आपने, ठीक है। लेकिन शार्पनिंग में मैं तरीका बताता हूँ आपको, डिटेल्स ज़्यादा नहीं देनी है, डिटेल्स कम रखें और रेडियस को बढ़ा रखें। इससे क्या होगा कि फ़ोटो जब आप Instagram पे डालेंगे तो डॉट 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 पैटर्न में फटेगी नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ा सा नॉइज़ रिडक्शन डालना है, क्योंकि उससे ग्रेन्स जो लिमिट हो जाते हैं और फेस आपका देख सकते हैं कितना प्यारा ग्लो हो जाएगा, ठीक है। तो यही होता है नॉइज़ रिडक्शन और शार्पनिंग पे। इस पे मैं tutorial बहुत डीप में भी बनाऊंगा, अभी तो जस्ट ओवर बता रहा हूँ कि कैसे कैसे आपने करना है।
जस्ट ये ये आपने प्रोसीजर फॉलो करना है। और इस बार मैं शायद सोच रहा हूँ कि आ, मैं अपनी इमेज ना डालूँ क्योंकि यार लोग ट्यूटोरियल्स कॉपी कर ले रहे हैं और मेरे अपने चैनल पे डाल रहे हैं और कोई नाम पता कुछ नहीं डाल रहा, जस्ट अपलोड करे जा रहे हैं। लाइक फिर यार सीरियस स्टेप उठाना पड़ेगा और आप सबके लिए PNGs बंद करनी पड़ेगी फिर मुझे। सो यही ऑप्शन बचेगा और ये दोनों ऑन कर दीजिए आप जैसे ही आपको देखें, ठीक है। इससे थोड़ा होता है कि यार हाँ अच्छा हो जाता है इमेज और कुछ नहीं होता। सो यहाँ इतना मेरे को परफेक्ट लग रहा है और मुझे कुछ ज़्यादा इतना नीड नहीं लग रही है अब। और इसके बाद यहाँ से थोड़ा सा इसमें एक्सपोजर में आ जाओ और जो ब्लैक्स होते हैं ना उसको थोड़ा ओपन कर दो। लाइक पूरी भी टोनी मेफर्ड की जो फ़ोटो होती है उसमें ब्लैक्स पूरे ही नहीं होते हैं, लाइक थोड़े से होते हैं इतने। और शेडोज़ जो होती हैं ना वो थोड़ी हाईलाइटेड होती हैं। तो आप देख सकते हैं अगर मैं शेडो कम कर दूंगा तो हैंड पे देखना आप कैसा लगेगा। और जैसे मैं शेडो हाई करूँगा उस लाइट वाली PNG की वजह से तो वहाँ ग्लो आ जाएगा। तो ये एक ट्रिक होती है, ये बताते नहीं है कोई जल्दी से। सो सीख सकते हो आप यार, यहाँ पे बहुत चीज़ें हैं, इसे भी एक्सप्लोर करोगे तो आप पता चल जाएगा। और क्रैंक अप करें थोड़ा, जो भी स्लाइडर हो उसे टेन के पार जल्दी ना लेके जाएं, पूरा एडजस्टमेंट देख के करें। सो यहाँ आप देख सकते हैं बिफोर और आफ्टर कितना फ़र्क पड़ गया है एक इमेज पे और कलर ग्रेडिंग कितना फ़र्क देती है। और यहाँ आप हम so share share save today's eyes. हाँ lightroom मैंने इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं करा हुआ है। सो यहाँ ये फ़ोटो कंप्लीट हो चुकी है और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें यार। आ, आपका बहुत सपोर्ट है इस चीज़ में और ट्वेंटी थाउजेंड होने वाले हैं सब्सक्राइबर, तो यार जल्दी जल्दी कर दो। So thank you guys.